योट्सब गईज कैसे आफसे भी लोग विलकूम बैक टो एजर गेम लेए वीडियो तो कहीं साथम दूबार से के लिए जा रहे हैं हिटमेंट टू अब आप सब भी लोग को पता हो गया लाश वले एपिसओड में एजेंट 47 गया था सेपियंस है के बहुत विडिवल कॉस्टल टाउन में वहाँ पर हमें दो लोग को एलिमिनेट करना था पहला था वह बंदा जो की बायो एंजीनियर था और उसके लैब हैट थी तो उन दोनों का प्रोजेक्ट चल रहा था डिने स्पैसिफाइड वायरस को बनाने के लिए तो आज यहां पर हमें दो लोग को एलिमिनेट करना है पहला है ओवन के दूसरा है ख्लोज लेबली तो यहां पर मैं आपको पहले बता दूँगी जो ओवन के जनाम का बंद है इसने अपने आपको वायरस से इंजेक्ट कर लिया है और इसको नहीं पर उपर इनका कोई लैब अगर कोई बंदा के बगल से भी निकलेगा तो उसको वायरस हो जाएगा तो अंदर लैब में काफी सारे बंदे तो मतलब वायरस बहुत बंदों के फैलने वाला है तो यहां पर भी हमें दो लोग का इलिमिनेट करना है लेकिन जिसको इनफेक्ट होते जाएंगे जो जो ल मैंने कोई ड्रॉप कर दिया है अब इन में से कोई ने कोई साउंड सुनके इसे उठाने जरूर आएगा और तब मैं उसको मार के उसकी ड्रेस ले लिए लिए तो यह काफी बढ़िया चीज कर दी मैंने स्टार्टिंग में आते ही अब यहां पर सामने की तरफ में एक रस् इसको उठाके अभी मेरे को नीचे फैक नहीं अब यहां पर इसके ड्रेस ले लिए यानि कि हमारी जो अंदर एंट्रेंस काफी अराम से हो सकती है तो इसको एक काम करता हूं नीचे फैक देता हूं फटा फट से अभी न मेरे को जितने भी रस्ते में सिक्यूरिटी काड़ रहे हैं उनको मारते हैं चलना पड़ेगा ताकि आगे चल करना कोई भी दिक्कत ना है गन अंदर रख लेता हूं इसके पास भी काफी तगड़ी गंती ओपके तो यहां पर इसके पास एक SMG थी जो कि मैंने उठा लिया है अब यहां पर यहां पर है और इसी हैली पैट पर ओवन के जाया था तो यहां पर अभी अंदर हमें दो टार्गेट्स कोई मारना है ओ भाई एक बंदा इंफेक्ट हो गया तो ओके तो देखो ओवन केज के बगल में एक बंदा गया था तो भाई सब यह बहुती बड़ी गड़वड हो गया मतलब कि यहां पर ना देखते ही दो लोग और इंफेक्ट हो गया है तो यहां पर अभी जिन्हें हमें अपने टार्गेट है उन्हें तो मार नहीं है लेकिन जो जो वाईरस से इंफेक्ट होते जाएंगे उन लोग को भी आमें मारना पड़ेगा तो यहां पर यह वाला गेट मैंने खुल दिया है तो देख साम करते हैं अपने टार्गेट तक पोस्त है जो भाई सामने एक बंदा खड़ा हुए जिसे वाईरस वह हो रखाई यह देखो अगर इसके ओपर यह रेड गलर का आ रहा है तो यानि समलो कि यह इंफेक्ट है तो मुझे आगे नहीं जाना चाहिए अगर यहां से मैं आगे की तरफ में एक रास्ता हो रहा है यहां से चल कर देखते है क्या पता कोई ने कोई तगड़ा क्लिव मिल जाए यहां पर मैंने देखा तो आगे रास्ता ओके वह देखो सामने एक रास्ता जा रहा है और यहां पर अंदर एक रूम है इस रूम के अंदर चल कर देखते है औ तो यहां पर भी मैंने से मारना थोड़ा सा इंपोर्टेंट था कि मैं यहां पर अराम से अंदर एंट्री ले सकूँ यहां पर मेरे पास काफी सही गंस है एक रास्ता लेफ्ट में जा रहा है एक रास्ता राइट में जा रहा है तो यह कोई सी जगा है तो यह तो बात्रूम तो भाई सब देखते ग्यारा लोग इंफेक्ट हो गया है इतने सारे लोग को कैसे मारों यह देखो बारा हो गया अब मुझे डर यह लग रहा है कि मुझे ना हो जाए वह वायरस अभी यहां पर आगे की तरफ में कुछ यह तो यहार कुछ होटेल टाइप एरिया है मतलब कि रेस्टोरेंट सा बना हो यह फिर कैंटीन आप कहा सकते हो तो यहां पर शैसे मेरा कोई भी काम नहीं है अभी मेरे को ना उस एरिया में जाना है जहां पर कि वह ओवन केज है और उसका जो मतलब कि साइन्टेस है जो कि ठीक करेगा वो है और यहां पर जितनी बंदें इंफ खतम करता हूं मेरे पास अभी ओके तो सामने मेरे पास एक साइलेंट के लिए वैपन पड़ा था और यह बंदा ओ इधर क्या करना है तेरी में इसके टांग निकल यहां से तो यहां पर अभी गड़बड पता है क्या होगी कि मैं एक डॉक्टर रोर मैंने गन उठा रही है इसा नहीं होता भाई एसा नहीं होता दॉक्टर गे से च्शाट करने पड़ेगी इस कुम्हें यहां पर इंतल को निकलना पड़ेगा और यहाँ पर अंदर की तरफ में एक डॉक्टर है अगर मैं इन दोरों लोग को मार दू तो क्योंकि मेरे पर बहुत शक कर रहा है ना बेटा तू निकल तेरी भैंस की डंक बे मतलब का शक करोगे देए जरा इसके भी देदू मैं लगे आत अरे रे रुगजा रुगजा ते तो यहाँ पर मैं से ओफ एक तो गाइस मैंने इस सिस्टम क्रैश कर दिया और यहाँ पर जितने भी सीसी टीवी ते मेरे साब से मेरे साब से सारे ओफ हो चुकिए भी बाकी पता नहीं कहीं और भी सैट अप कर रहा हो ओके बेटा बेमतलब शक करनी कोई जरूत निकल यहां तो यहां पर ओ झान पर एक लड़की खड़ी है और भा यह टेखो यह इंफेक्टिट है यह इंफेक्टिट है इसे मारना पड़ेगा है तो अगर द्रस पहने भी ना यहां पर पूस था तो मुझे भी वाइरस हो चाता तो यहां पर गून अंदर रख लेता झाकि बंदों केज, तो इसी बंदे को में मारना है, और यहां पर एक बंदा मेरे पर शक कर रहा है, शक मत कर, शक मत कर मेरे, शक मत कर, भाई साब, यह लोग मेरे पर शक क्यों कर रहे हैं, मैंने तो ऐसा कुछ कर रहा भी नहीं, अभी इनकी आखों के आगे, यहां पर अंदर चलता है, तो यह मैंने पिस्टल खोली इसे मारा अब यहाँ पर एक बटन है इस बटन को मैं तब ओके यहाँ पर एक बटन तो ओ भाई वो दोनों लोग जल गए बाई साब यह बहुत ही तकड़ा सीन हुआ है उन दोनों लोग को मैंने चला दिया तो भाई साब इन सब को वायरस हो खेल को यहां से खतम करना है मैं रुक जाहिए मैं आपको मरना पड़ेगा मैं कुछ नहीं कर सकता अधर्वाइस पूरा वर्ल्ड जाएगा आपके शक्कर में तो बाई बाई गुडबाई भाई सब 17 और बचे जिने में मारना है ओके तो एक सब लोग जान मुझके इनके प 25 पीपल सार इंफेक्टेट फोंग इस वाइरस वाइस साब क्या इसी नहीं बाई ओटो गन ला रहा है इतनी खतरनाफ गन्स ला रहे हैं तो यह लोग मेरे को मारने के लिए भाई मैंने भी तगडी गन इठाली है तो इसके टांग निकल यहां से अब मैं इनको बताता बई हर सिक्यूरिटी गाड को यह वाइरस हो रहा है हर सिक्यूरिटी गाड को निकल यहां से तो कैस देखो सिंपल सी बाता है कोई भी वाइरस फेला है या फिर ना फेला है लेकिन यह जितने भी सिक्यूरिटी गाड है यह लोग पूरे एरिया में घुमते है और इन लोग को देखो वाइरस हो रखा है और यह लोग पूरे में घूम घूम के इस वाइरस को फैलाए जा रहे हैं तो इनको सबसे पहले मारना पड़ेगा और यहां पर भी 16 पीपल सार लेफ्ट जो की इंफेक्टिड हैं अभी यहां पर यह आईसोलेशन एरिया इसके अंदर में जा सक होगी है मेरे उपर फटा-फट से निकलता हूँ वरना गडबड हो सकती है तो कैस अभी मेरे पास कोई भी उप्शन नहीं बचा है अब मैं जा रहा हूँ सभी बंदों को मारने मेरे पास खैर एक पिस्टल है और इसी पिस्टल से जितने भी बंदे अभी फिलाल सब को यह वारास हो चुका है तो मुझे सब को मारना पड़ेगा और सिक्यूरिटी काड को मारना तो बहुत ज्यादा मुश्किल भी है और लेकिन उन्हें मारना इंपोर्टन भी है वरना वो लोग मेरे को मार देंगे क्योंकि उन लोग को वैसी मेरे उपर शक हो चुका है कुछ ही न अंदर कोई नहीं आएगा भाई अंदर कोई नहीं आएगा मैं नीचे जारू मैं नीचे जारू एक मिनट रुख जाओ बहुती गड़वड वाला सीन है वैसे यह तो ओके तो यहां पर भी काफी सारे इंफेक्टीड हैं इनको भी मार देता हूं यार क्या ही करूं यह देखो अपको मारना पड़ेगा भाग नहीं कोई कोशिश नहीं करेगा गाइस बंदों को मारते मारते मैंने जो रेट था काफे तर डाउन करते देखो बिचारे अपना अराम से वकेशन मनाने आये होंगे मदलब फूल ओकी तो सिक्यूरिटी काड भी लेकिन पहले इनको मारतो सि जाले जा रहा है उसके बाद भी समझ नहीं आ रही है मदलब की भाई यह देखो रुक जाओ मैं अभी कहीं मत जाओ कोई कहीं नहीं जाएगा रुक जाओ रुक जाओ चुप चाप खड़े जाओ बोली खालो अभी कोई उप्शन नहीं अपने पास मरना पड़ेगा सार अगर इनको नहीं मारा तो यह पूरी की पूरी वर्ल्ड में वाइरस फिला देंगे और फिर पूरा पूरा वर्ल्ड इससे जूजे तो मैं यह नहीं चाहता तो इससे वड़ी हम यहीं पर खेल करते था सारे के सारे वाइरस का तो कैस अभी सिर्फर सिफ 6 लोग रह गए हैं अब यहां पर थोड़े मजे लेकर भी मार दिया जाएं लोगो को मतलब वैसे इतना मारने का मन नहीं है तो यहां पर थोड़ा आराम से मारते हैं लो भाई सबजी निकलो अपने गर यहां पर क्या ही मारू गोलिया गोलिया मार मारके में परेशान हो गया तो देखो यार य यहाँ पर देखो इन मैम को अराम से खड़ी हुए डर के मारें इनको पता नहीं अभी यहाँ पर क्या चला सबके साथ तो इनको भी खतम करते हैं यहाँ पर इसका भी मैंने गला काट दिया है और सामने की तरफ में चलते हैं तो गाइस यार अभी सिर्फोर सिर्फ दो ही इसको यह वाला वाइरस नहीं था तो अभी मैंने लगबख सभी लोग को मार दिया सिर्फ और सिर्फ एक ही बंदा बचा है उसे भी ढूंड लेते हैं तो वह अरा सामने की तरफ में वह बंदा भी है और यहाँ पर और यह वाइरस ने इंफेक्ट नहीं किया क्योंकि उन्ह अब जो है वाइरस फाइनली यहाँ पर खतम हो जागा वाइस सची में काफी सारे बंदों को मारना पड़ गया आजया और पहली बार तो चलो काई अभी हम फाइनली अपने आखरी टार्गेट के पास भी पोच चुग है और मुझे इसको मारने का बिल्कुल भी मन नहीं कर जो भी वह बहुत ही बुरा सीन हुआ इस जगह पर होकाइडो में सची बतार हो इतना बुरा हाल अभी तक एजेंट 47 ने किसी भी जगह का नहीं तरह अब इससे ये पता चलता है कि एजेंट 47 से कोई भी पंगा नहीं ले सकता है पूरी की पूरी फोर्स को भी एजेंट 47 मा चाली है लेकिन यार यह वाला जो वायरस था ना सची में बहुत खतरनाक था आपने देखा होगा कि यार कुछ मिनट में यह पूरी होटेल में पहल गया था पचास साथ लोग तो इससे पहले में 30-40 लोग मार चुका था मतलब कि सो लोग थे और सो के सो में इतने कम टाइम में वायरस वायलगा काफी मुश्किल था सब को मारना वड़ा जो भी ओ काफी बढ़िया मिशन था वाला काफी महनत लगी बंदों को मारने में काफी सारे सिक्यूरिटी गाटते तो जो भी ओ अगर आपको यह वाली वीडियो अची लगी तो फटवर ड्यू यह जाग है ल गुबगा